Everyone, this is Dhananjay Singh and I welcome you all to Arts Study Made Easy. As you know that we have started a world history series जिसमें हम लोग renaissance को कवर कर रहे हैं, यानी कि पुनर्जागरण को कवर कर रहे हैं। ये उस सीरीज का छठा लेक्चर होने वाला है जिसमें हम लोग nature और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ renaissance यानी कि पुनर्जागरण के स्वरूप कह सकते हैं या विशेषता तत्व, इन चीज़ों को हम लोग आज के लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले इस सीरीज में हम लोगों ने पांच लेक्चर कर रखा है। अगर आपने पिछले पांचों लेक्चर्स को नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां से आप पिछले पांचों लेक्चर्स को एक्सेस कर सकते हैं। ये पार्ट वन होने वाला है nature और कैरेक्टरिस्टिक ऑफ renaissance का। कारण इसका ये है कि इसमें आठ जो है पॉइंट्स हैं, ठीक है, वो आठों पॉइंट को एक लेक्चर में डिस्कस करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है क्योंकि लेक्चर काफ़ी लंबा हो जाता है। तो इसमें से हम लोग चार पॉइंट को आज के लेक्चर में डिस्कस करेंगे पार्ट वन में, और आने वाले जो पार्ट टू का लेक्चर होगा उसमें हम लोग बाकी के चार पॉइंट्स को डिस्कस कर लेंगे। तो पार्ट टू के लेक्चर का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको पार्ट वन का लेक्चर अच्छा लगता है तो आप पार्ट टू जरूर देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर, जिसमें पहला हमारा पॉइंट होगा humanism, कि आखिर पुनर्जागरण के स्वरूप, विशेषता और तत्वों में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट थे। तो सबसे इंपॉर्टेंट था humanism, जिसका मतलब होता है मानवतावाद। अगला पॉइंट होगा हमारा individualism, यानी कि व्यक्तिवाद। तीसरा है secularism, जिसको हम लोग धर्मनिरपेक्षता बोलते हैं। और चौथा पॉइंट है हमारा adventurous spirit, curiosity and investigative vision, यानी कि साहसिक मनोभाव, जिज्ञासा तथा खोजी दृष्टि। तो अब हम लोग इसको डिटेल में देखेंगे आगे। तो humanism का मतलब क्या होता है? सबसे पहले तो ये जो है renaissance पीरियड का, पुनर्जागरण काल का सबसे महत्वपूर्ण जो है विशेषता है। यहाँ पे एक पिक्चर आपको दिख रहा होगा, ये humanism यानी कि मानवतावाद का एक सिंबल माना जाता है। मानवतावाद जो था वो एक इंटेलेक्चुअल मूवमेंट था यूरोप का, यानी कि बौद्धिक आंदोलन था। मानवतावाद का मीनिंग क्या होता है, humanism का मीनिंग क्या है? तो taking interest in human life, यानी कि मानव के जीवन में रुचि लेना, ठीक है, मानव की समस्याओं का अध्ययन करना, studying human problems, respecting human beings, यानी कि एक मानव का आदर करना, trying to improve his life, उसके जीवन में आगे तरक्की करने का सोचना, उस मानव के लाइफ क्वालिटी को इम्प्रूव करने का सोचना, that is thinking of man instead of God in the centre. तो पहले क्या होता था ना, हर काम में बीच में भगवान आ जाया करते थे, वो आते नहीं थे लेकिन कुछ धर्माधिकारी थे जो उनको ले आते थे कि भाई तुम्हारा ये काम हुआ है तो ये भगवान का then है। पहले क्या होता था, हर काम करने से पहले, काम करने के बाद, काम करने के बीच में बस भगवान भगवान, मतलब हर चीज़ जो है वो धर्म के जाल में फंसा हुआ था। तो वहाँ पे मानव का कोई रिस्पेक्ट ही नहीं था, ऐसा लगता ही नहीं था कि कोई मानव कुछ काम किया है, किसी मानव ने अपने मेहनत के बल पे कुछ किया है, ऐसा कुछ वहाँ पे होता ही नहीं था। तो अब क्या होने लगा कि अब मानव से रिलेटेड जो भी सोच थी ना वो डेवलप होने लगी। अब मानव को सेंटर में रख करके सोचा जाने लगा, ना कि भगवान को।
The principle of humanism was that the supernatural such as God, religion, dispassion should not be given importance over the temporal human. यानी कि वही मानव को केंद्र में जो लौकिक जीवन है, अलौकिक जीवन को हटा करके लौकिक जीवन के केंद्र पे रख के सब कुछ सोचा जाता था। ह्यूमनिज्म जो मानवतावाद है उसको माना जाता है कि ये पुनर्जागरण की आत्मा है, एक तरह से सोल ऑफ the renaissance है। Renaissance thinker emphasized on living the life of this world happily instead of contemplating the afterlife. तो पुनर्जागरण काल में जो थिंकर्स थे, यानी कि जो सोचते थे, ठीक है, जो विचारक किस्म के व्यक्ति थे, तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने इहलोक पे ज़्यादा फोकस किया, ठीक है। इहलोक यानी कि इस लोक के बारे में, मतलब renaissance का जो पीरियड था, जो पुनर्जागरण, तो जो एज ऑफ डार्कनेस चल रहा था, अंधविश्वास वाला जो पीरियड चल रहा था, अंधकार का युग, उसमें होता ये था कि लोगों को परलोक के नाम पे डराया जाता था कि भाई जब आपकी मृत्यु होगी तो आप जाएंगे तो वहाँ पे आपको कोड़े मारे जाएंगे, ये वो अभी भी चलता है ये कहीं कहीं। तो भाई अब क्या होने लगा, लोग समझदार होने लगे कि हम मरेंगे उसके बाद क्या होगा ये तो ना हम देखने जाएंगे ना किसी ने आज तक देखा है। तो हम लोगों को किस चीज़ पे फोकस करना चाहिए, इहलोक पे, यानी कि जिस लोक में हम लोग हैं, जिस वर्ल्ड में हम लोग एग्जिस्ट कर रहे हैं उस पर फोकस करना चाहिए, क्योंकि हम लोग जी तो इसी में रहे हैं, अगर सौ साल जी रहे हैं तो इसी में जी रहे हैं, तो हम लोगों को इस पे फोकस करना चाहिए कि इसको हम लोग कैसे बेटर कर सकते हैं। तो ये सब जो हुई वो renaissance के कारण हुई, पुनर्जागरण के कारण हुई। He told the purpose of life to work for the betterment of the people. तो जो विचारक लोग थे उन्होंने बेटरमेंट ऑफ the people के लिए काम करने के लिए, लोगों के विकास के काम करने के लिए, जीवन का उद्देश्य ये होना चाहिए कि लोगों का भलाई हो सके, इसके लिए काम करने के लिए प्रेरित किया लोगों को। Petrarch is considered the first humanist thinker of Renaissance period. तो पेट्रार्क था, उसको पुनर्जागरण काल का जो पहला मानववादी विचारक माना जाता है। उसने क्या किया था, सबसे पहला काम किया कि अंधविश्वासियों एवं धर्माधिकारियों के जीवन प्रणाली की खिल्ली उड़ा दी उसने। Ridiculed the superstitions and the way of life of religious authority. बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाया जो अंधविश्वास चला आ रहा था, जो उस अंधविश्वास को समाज में ला रहे थे उनका भी, उनको भी नहीं छोड़ा उसने। He was the first to express the notion that the period between the fall of Rome and the present was the age of darkness. ये जो अंधकार का युग जिसको कहा गया, यानी कि जब रोम का पतन हुआ उसके बाद और जो पुनर्जागरण काल हुआ उसके बीच में जो पीरियड था जिसमें अंधकार का युग, जिसमें बहुत ज़्यादा करप्शन था, बहुत ज़्यादा लोगों पे सुपरस्टिशंस को डाला गया था, धर्म का बहुत ज़्यादा पकड़ था, तो ये जो एज था जिसमें सारे लोग एक तरह से जाल में बुना चुके थे, परेशान थे लोग, तो उस एज को, उस पीरियड को एज ऑफ डार्कनेस का संज्ञा जो है सबसे पहले किसने, पेट्रार्क ने ही दिया था। इसके बाद सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट आदमी आता है इरास्मस, जो चौदह सौ छियासठ से पंद्रह सौ छत्तीस तक रहा जाता है। तो इसको माना जाता है also pioneer in the field of humanism. एक तरह से ह्यूमनिज्म यानी कि मानवतावाद जो एक तरह से स्वरूप विकसित हुआ पुनर्जागरण का, तो उसका पायोनियर इसको भी माना जाता है, यानी कि उस प्रणाली में इसका भी काफ़ी ज़्यादा योगदान है। इसको तो प्रिंस ऑफ ह्यूमनिस्ट भी कहा जाता है, यानी कि मानवतावादियों का राजकुमार। And is considered the best critic of that era. उसको उस युग का जो है वो जो युग चल रहा था उस युग का सर्वोत्तम आलोचक भी माना जाता है। Then the sign of humanism can also clearly be seen in various Renaissance expressions such as human problem was given prominence in literary works and Christ was defined as human not God. तो आगे जब ये मानवतावाद का इम्पैक्ट ये देखा गया ना कि आगे जो भी किताबें वगैरह लिखी गई तो उसमें अब ह्यूमन के प्रॉब्लम को डिस्कस किया जाने लगा, मानव के बारे में लिखा जाने लगा, मानव से रिलेटेड जो समस्याएं थी, जो लाइफ में कठिनाइयाँ थी, इन सब चीज़ों पे फोकस किया जाने लगा। इनफैक्ट ऐसा भी देखा गया कि कुछ लोगों ने क्राइस्ट को जो है ह्यूमन की संज्ञा दे दी, यानी कि उनके हिसाब से जो जीसस क्राइस्ट थे वो एक आम व्यक्ति ही थे, ना कि भगवान थे। Erasmus was the first thinker who described Jesus Christ as historical figure. Erasmus उस मतलब उस जो कतार था उस कतार में पहला व्यक्ति था जिसने जीसस क्राइस्ट को बोला कि ये एक ऐतिहासिक फिगर है, ये बस एक ऐतिहासिक फिगर है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। जितना उनको एक तरह से सुपर नेचुरल अलौकिक शक्ति वाला व्यक्ति माना जाता था, ऐसा कुछ नहीं है, वो भी एक आम इंसान थे। Human emotions and sensibilities were displayed in the field of painting. Painting जो किया जाता था उसमें भी अब ह्यूमन इमोशंस को दिखाया जाने लगा, ठीक है, सेंसिबिलिटीज़ को दिखाया जाने लगा। यहाँ पे राइट साइड में दो पिक्चर है, एक पेट्रार्क का है ऊपर वाला साइड और नीचे वाला इरास्मस का है। आगे हम लोग देखते हैं पेंटिंग वाले फील्ड में लियोनार्डो दा विंची आए, उस ज़माने के सबसे प्रमुख एक तरह से पेंटर थे जिन्होंने मोनालिसा के पेंटिंग को पेंट किया, जो कि एक प्राइम एग्जाम्पल है। मोनालिसा का पेंटिंग आज भी अपने आप में एक मिस्ट्रियस पेंटिंग है कि आखिर उसको बनाया कैसे, उसमें काफ़ी कुछ एक्सप्लोर करने वाला है। The nature of scientific discoveries is visible in context of human curiosity and need. तो उस समय में, ठीक है, जो साइंटिफिक डिस्कवरीज होने लगी तो उसका जो स्वरूप था वो भी ऐसा माना जाने लगा, ऐसा देखा जाने लगा, महसूस किया जाने लगा कि ये ह्यूमन क्यूरोसिटी और नीड्स के अकॉर्डिंग हो रहा है, यानी कि मानव का जो खोजी प्रवृत्ति डेवलप हो रहा था, मानव अपने दिमाग से अब सोचने लगा था, मानव अपनी आवश्यकता के अनुसार डिसीजन ले रहा था, बेटरमेंट ऑफ लाइफ के लिए डिसीजन ले रहा था। तो उसी के अकॉर्डिंग अगर किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत है तो उसको बनाता था। तो ये जो प्रवृत्ति आया ये भी पुनर्जागरण के कारण ही आया। तो ये स्वरूप में देखा जा सकता है साइंटिफिक डिस्कवरीज के। इसके अलावा एक है पेके पिको डेला, सॉरी पिकेडोला मिरांडोला, इन्होंने लिखा कि मानव से अद्भुत कुछ नहीं है, there is nothing more wonderful than man, man is a great miracle. इनके हिसाब से मानव ही अपने आप में ये एक चमत्कार की तरह है। तो इस पॉइंट को आप वैलिडेट कर सकते हैं, आप खुद से सोचिए कि मानव कितना यूनिक है, कितना कुछ है हमारे अंदर, हमारे बॉडी ऑर्गन्स, एक एक चीज़ सोचने की क्षमता, तो हम लोग काफ़ी कुछ कर सकते हैं। तो ये अपने आप में ही एक मिरेकल है, मानव होना अपने आप में कम नहीं है। Thus man was declared the king of all beings because of his thinking power and intelligence. तो इसीलिए जो है मानव जिसके अंदर ये सोचने की क्षमता, क्षमता है, जो इंटेलिजेंस है, काफ़ी ज़्यादा मतलब तेज सोच सकता है कुछ भी, इसके कारण जो है मानव को डिक्लेयर कर दिया गया किंग ऑफ ऑल बीइंग। जितने भी सजीव प्राणी थे उसमें सबसे राजा किस्म का क्या हो गया, जो राजा हो गया उसका वो कौन हुआ, मानव, क्योंकि वो अपने अकॉर्डिंग सबको चला सकता है। एक जानवर इंसान को नहीं बल्कि एक इंसान जानवर को चला सकता है। जो भी लिविंग थिंग्स हैं उसमें सबसे सर्वश्रेष्ठ कौन सा है, वो मानव ही। Man was said to be the most important creature because he has got the freedom to choose according to his will. तो मैन को राजा यानी कि जो मानव है उसको राजा, सभी प्राणियों का राजा घोषित करने के पीछे सबसे इम्पोर्टेंट कारण क्या था कि मैन के पास फ्रीडम है कि वो अपने इच्छा के अनुसार कुछ भी चूज कर सकता है। उसका अगर जो इच्छा कर रहा है उस इच्छा के अनुसार वो डिसीजन ले सकता है, या अपने आगे के जो भी फैसले हैं, जो कुछ भी करना है वो अपने इच्छा के अनुसार कर सकता है। इसीलिए मानव को जो है सभी, अ, ह्यूमन, सभी लिविंग बींग्स में राजा घोषित किया गया। Due to such importance given to human life, literature and history become the main areas of study. अब इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेंस जो है ह्यूमन लाइफ को दिया जाने लगा, इससे क्या हुआ, साहित्य और इतिहास के अध्ययन का ये जो है ह्यूमैनिटीज़ एक मुख्य क्षेत्र बन गया। ह्यूमंस के बारे में स्टडी करना ये साहित्य और इतिहास अध्ययन का मुख्य क्षेत्र बन गया। इसके बाद ये हुआ कि literature and history were now called humanities. साहित्य और इतिहास को जो है अब मानविकीय कहा जाने लगा, जो कि बाद में एक अपने आप में एक सब्जेक्ट ही डेवलप हो गया। यहाँ पे ये मोनालिसा का जो प्रसिद्ध पेंटिंग है उसको आप देख सकते हैं, और राइट साइड में लियोनार्डो दा विंची हैं जो कि मोनालिसा के पेंटिंग के साइड हैं। तो ये एडिटेड है ऑफ कोर्स। आगे हम लोग दूसरा जो पुनर्जागरण का स्वरूप कहिए, विशेषता कहिए या तत्व कहिए, उसमें हम लोग देखेंगे individualism, जिसका मतलब है व्यक्तिवाद। तो व्यक्तिवाद जो है वो पुनर्जागरण के लौकिक भावना का दूसरा महत्वपूर्ण स्वरूप है। इसके अंतर्गत क्या आता है, व्यक्तिवाद में आता क्या है, humanism से डिफरेंट क्या है, तो इसमें जो है प्रत्येक व्यक्ति के महत्व को, उसकी अपनी समस्याओं को तथा उसकी विशिष्टताओं आदि को समझा गया। यानी कि एक व्यक्ति की क्या समस्या है, उस व्यक्ति का क्या कैपेसिटी है, क्या उसका मतलब जो कुछ भी है वो प्रत्येक व्यक्ति के हिसाब से सोचा जाने लगा, एक एक व्यक्ति के ऊपर इम्पोर्टेंस दिया जाने लगा। जैसे medieval artist and literatures did not mention their name on the work because they consider their achievement to be God's gift. तो जैसे पुराने ज़माने में जो किताब वगैरह लिखे जाते थे, जो साहित्यकार थे या जो आर्टिस्ट वगैरह थे, वो अगर कुछ आर्ट बनाते थे तो उसके ऊपर अपना नाम नहीं लिखते थे, यानी कि वो क्रेडिट नहीं लेते थे कि वो लिखें। जैसे अगर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, मैं खुद अपने आप में एक स्टूडेंट हूँ, मैं इस सबको पढ़ा हूँ, पढ़ने के बाद जो है एक पीडीएफ तैयार करा, पीडीएफ तैयार करने के बाद मैं इस पे काफ़ी ज़्यादा मेहनत करके इस वीडियो को बना रहा हूँ, और लास्ट में हो क्या कि मैं क्रेडिट ही ना लूँ, इस टाइप का लोग थे उस टाइम में।
तो वे लोग क्रेडिट नहीं लेते थे। अब मैं कहूँ कि ये मैंने खुद से नहीं करा, ये तो सब भगवान का देना है, तो ये मूर्खता होगा ना, क्योंकि मैंने इस पे ऑलमोस्ट एक डेढ़ घंटे तो काम करा ही है, तो ये एक डेढ़ घंटा मैंने करा है ना, तो यही जो फॉर्म डेवलप हुआ इसको इंडिविजुअलिज्म कहा जाने लगा। उस टाइम में वे लोग सिग्नेचर नहीं करते थे, जैसे जो आर्ट बनाते थे तो उस पर अपना साइन नहीं करते थे। उनका कहना था कि ये मेरा नहीं, ये ईश्वर का then है, ये भगवान के दया दृष्टि से ये हो गया। लेकिन रियलिटी ऐसा तो था नहीं। वे लोग मेहनत करते थे, वे लोग उस आर्ट को डेवलप करते थे, अपने दिमाग से उस आर्ट को सोचते थे, तो सब कुछ किया धरा उनका होता था, क्रेडिट वो भगवान को दे देते थे पहले। लेकिन बाद में ये चेंज हुआ। अब जो है, अब वे लोग कुछ भी करते थे तो उस पर अपना सिग्नेचर करते थे, इसका मतलब है कि वो क्रेडिट लेते थे। तो ये व्यक्तिवाद को दिखाता है, ठीक है, इंडिविजुअलिज्म को दिखाता है कि वो अपना इंपॉर्टेंस कैसे समाज में पेश कर रहे हैं। आगे हम लोग देखते हैं Renaissance consciousness made the person aware of its importance, अपना इंपॉर्टेंस लोगों को दिखाया। As a result of this period, जैसे इसका असर ये हुआ कि कुछ पेंटर्स या कुछ साहित्यकार जैसे माइकल एंजलो थे, बोकैसियो थे, तो इन्होंने अपना जो काम करा उस पर अब प्रिंटेड सिग्नेचर वगैरह भी डालने लगे, मतलब सिग्नेचर अपना डालने लगे, अपना क्रेडिट लेने लगे। तीसरा स्वरूप जो है पुनर्जागरण का या विशेषता सेकुलरिज्म, जिसका मतलब है धर्मनिरपेक्षता। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट फीचर रहा, बहुत महत्वपूर्ण विशेषता रहा पुनर्जागरण का। धर्मनिरपेक्षता का मतलब क्या है, सेकुलरिज्म का मतलब क्या है? उस जमाने की सबसे धार्मिक आडंबरों और अंधविश्वासों को दूर करना, यानी कि जो सुपरस्टिशन चल रहा था या जो रिलीजियस फैनेटिसिज्म था, धार्मिक आडंबर था, उसको दूर करना तथा मनुष्य के जीवन को धर्म के नियंत्रण से मुक्त कर इहलौकिक जीवन पर बल देना, यानी कि मानव के ऊपर जो उस टाइम धर्म का जाल बुनाया हुआ था उसको ख़त्म कर देना, जो सुपर नेचुरल लाइफ था उसको इहलौकिक जीवन के बदले अब नॉर्मल जो लाइफ है, इस लाइफ में जो अभी जो प्रेजेंट जिस वर्ल्ड में व्यक्ति जी रहा है उस पर फोकस करना, ये सेकुलरिज्म था। The control of religion over people's life being to weaken during the Renaissance period. तो जो रिलीजन का कंट्रोल था, जो धर्म का जो एक तरह से जकड़ था या जो पकड़ आप समझ सकते हैं, तो वो पुनर्जागरण काल में अपने आप क्या होने लगा, धीरे धीरे कम होने लगा, लोग का सोच शक्ति बढ़ने लगा था। जब further developed form of this can be seen in religious reform movement. तो आगे जो रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट हुआ, धर्म सुधार आंदोलन, तो इसका और बढ़ चढ़ के सेकुलरिज्म का और ज़्यादा बढ़ चढ़ के स्वरूप आपको देखने को मिलेगा। तो ये जब पुनर्जागरण हम लोग खत्म होगा उसके जस्ट बाद हम लोग रिलीजियस रिफॉर्म मूवमेंट यानी कि धर्म सुधार आंदोलन को कवर करेंगे, उसमें आप लोगों को इस चीज़ को डिटेल में पढ़ने को मिलेगा।
Now apart from scriptures and divine subject various type of text and subjects were studied. तो पहले क्या होता था, सिर्फ धर्म ग्रंथ या ईश्वरीय जो सब्जेक्ट वगैरह होते थे, डिवाइन सब्जेक्ट, उनको स्टडी किया जाता था, लेकिन अब नहीं। अब जो है अलग-अलग प्रकार के ग्रंथ, अलग-अलग विषयों का स्टडी स्टार्ट हो गया, यानी कि अब धर्म से सब कुछ धीरे-धीरे खत्म होने लगा। नॉर्मल लाइफ अलग और रिलीजियस लाइफ अलग होने लगा। जैसे हम लोग आजकल क्या है कि हम लोग क्या करते हैं, दिन भर धर्म से रिलेटेड तो नहीं सोचते हैं। अगर पूजा करना है तो एक टाइम है कि हाँ इस टाइम पे उठे, इस टाइम पे पूजा किए, या कुछ बातें हैं जिनको हम लोग मानते हैं। लेकिन अब हम लोग हर काम धर्म के बीच में नहीं करते हैं। तो ये सब जो चेतना डेवलप हुआ था, यूरोप का बात हो रहा है, हम लोगों के यहाँ तो ये नहीं था इतना ज़्यादा, लेकिन यूरोप में ये सब खत्म हुआ था कब? पुनर्जागरण होने के बाद। तो पुनर्जागरण का स्वरूप जो है एक धर्मनिरपेक्षता में भी देखा जा सकता है। चौथा हमारा पॉइंट है पुनर्जागरण के स्वरूप में adventurous spirit, curiosity and investigative vision, यानी कि साहसिक मनोभाव, जिज्ञासा तथा खोजी दृष्टि। तो जब मानवतावाद और व्यक्तिवाद पे जब बल दिया जाने लगा, ठीक है, due to emphasis on humanism and individualism, तो इसके कारण जो है मनुष्य का जिज्ञासा और जो खोजी दृष्टि था उसको प्रोत्साहन मिला। अब जो था मनुष्य के अंदर ये जानने का इच्छा होने लगा कि आखिर ये चीज़ है क्या, इसका क्या रेलिवेंस है, उसका क्या सिग्निफिकेंस है, क्या कारण है। जैसे आप पुनर्जागरण पढ़ रहे हैं, आपने इस लेक्चर को क्यों खोला, क्यों ओपन किया, जब यूट्यूब में आपने सर्च किया कि nature ऑफ renaissance, तो आपको जानना था, आपके अंदर ये जिज्ञासा था, तो investigative विजन था आपको, हो सकता है आपको इन्वेस्टिगेट करना हो कि आखिर है क्या ये पुनर्जागरण का स्वरूप, इसलिए आपने देखा। तो ये सब भावनाएं पहले नहीं थी, ये पुनर्जागरण के बाद आई। पुनर्जागरण जब हुआ तो ये जो स्वरूप है उसका ये देखने को मिला। Now the importance of the person's ability increased and the achievement of a persons were accepted without considering God responsible for his action. तो अब होने ये लगा कि अब व्यक्ति का क्षमता का महत्व जो है अब बढ़ने लगा कि हाँ इस व्यक्ति का इतना कैपेसिटी है, ये इसका अचीवमेंट है, तो उसके कार्यों के लिए अब ईश्वर को जो है उत्तरदायी नहीं माना जाता था। अब जो है कोई व्यक्ति अगर कुछ काम कर रहा है, उसकी कुछ उपलब्धियां हैं, तो उसको स्वीकार किया जाने लगा, ठीक है। इससे हुआ ये कि एज अ रिजल्ट मानव ने अपने आवश्यकता के अनुसार साहसिक मनोभाव एवं आत्मविश्वास से युक्त होकर अनेक भौगोलिक खोजों को जन्म दिया। यानी कि इसके बाद जो है बहुत सारे भौगोलिक खोजें होने लगी, यानी कि सब कुछ जो है वो अब मानव केंद्रित होने लगा। तो आज के इस लेक्चर में इतना ही रखते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम लोग बाकी के जो चार स्वरूप हैं उसको डिस्कस करेंगे। पार्ट टू का लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जा करके आप वहां से चेकआउट कर सकते हैं। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, सब्सक्राइब करने में तो कुछ जाता नहीं है। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट लेक्चर में। Thank you so much for watching, stay tuned with us.